मैं हूं सैयद नूरान और आप देख रहे हैं Indian Media Book. आज की स्पेशल रिपोर्ट। इंडिया में WhatsApp की नई प्राइवेसी पॉलिसी इतने मायने क्यों रखती है? क्योंकि अगर इस नई प्राइवेसी पॉलिसी को लागू कर देते हैं तो यूज़र्स के पास सिर्फ दो ही ऑप्शंस बचते हैं। एक, या तो वो नए शर्तों को एक्सेप्ट कर ले, दूसरा, या तो वो ऐप से बाहर निकल जाए। अगर देखा जाए तो इंडिया WhatsApp का सबसे बड़ा मार्केट है। यहाँ 400 मिलियन से ज़्यादा यूज़र्स हैं। प्राइवेसी पॉलिसी में मेंशन किया गया है कि WhatsApp कुछ मेटा डेटा शेयर कर सकता है, एक्चुअल मैसेजेस नहीं, पर फेसबुक के साथ वो डेटा शेयर कर सकता है। हालांकि WhatsApp ने ये स्पष्ट किया है कि वो अपडेट करने के बाद फेसबुक या दूसरे कंपनियों को डेटा शेयर करने की क्षमता नहीं रखता। जनवरी में नई प्राइवेसी पॉलिसी के बाद WhatsApp के यूज़र्स में बैकलैश हो गया और वो दूसरे राइवल मैसेजिंग ऐप जैसे सिग्नल की ओर शिफ्ट हो गए थे। और इस बैकलैश के बाद WhatsApp ने 8 फरवरी से बढ़ाते हुए 15 मई कर दिया अपनी प्राइवेसी पॉलिसी को लागू करने के डेट को। इसके बाद भारत सरकार ने WhatsApp के ग्लोबल हेड को एक पत्र भेजा जिसमें प्राइवेसी पॉलिसी के बारे में उन्होंने चिंता व्यक्त की और कहा कि इंडियन यूज़र्स के इंफॉर्मेशन प्राइवेसी और डेटा सिक्योरिटी का सम्मान करना चाहिए और उसके मुताबिक प्राइवेसी पॉलिसी को विड्रॉ कर देना चाहिए। तो सरकार ने WhatsApp को अपनी नई प्राइवेसी पॉलिसी और टर्म्स और सर्विसेज को विड्रॉ करने के लिए मांग की गई और उसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट में एक अपील भी दर्ज करवाई जिससे वो इस प्राइवेसी पॉलिसी को लागू करने के डेट को रोक सके। ऐसे ही स्पेशल रिपोर्ट के लिए आप बने रहिए Indian Media Book के साथ and thank you for watching.